हेलो एवरीवन, मैं खुशबू और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel education tech flow. तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Delhi University के ऑफिशियल कैलेंडर के बारे में, जो कि Du की ऑफिशियल वेबसाइट पर रिलीज़ कर दिया गया है। आप खुद भी देख सकते हैं या फिर इस वीडियो में भी आपको इस नोटिफिकेशन के बारे में, इस एकेडमिक कैलेंडर के बारे में बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मिलेगी। तो यह जो एकेडमिक कैलेंडर रिलीज़ किया गया है ये फ्रेशर स्टूडेंट्स के लिए हैं, जिन्होंने अभी ट्वेल्थ क्लास कंप्लीट किया है एंड अब वो ग्रेजुएशन के लिए अप्लाई करने वाले हैं। तो फर्स्ट ईयर के बच्चों के लिए यह हमारा एकेडमिक कैलेंडर है। तो चलिए देख लेते हैं एक बार इस कैलेंडर के बारे में। तो आप स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये आपके सामने कैलेंडर है। तो इसमें फर्स्ट बैच या फिर फर्स्ट सेमेस्टर लिखा हुआ है। तो सबसे पहले हमें क्लासेस बताई गई हैं कि हमारी क्लासेस कब से स्टार्ट होंगी। तो 18 ऑफ नवंबर 2020 से हमारी क्लासेस स्टार्ट होंगी। बट जैसा कि आप सभी जानते हैं, यहाँ कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक आई हुई है, तो इसी कारण हमारी क्लासेस ऑफलाइन ना होकर ऑनलाइन ही होंगी। Then उसके बाद हमें प्रैक्टिकल डेट दे रखी है कि जब प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन होंगे वो हमारे कब होंगे। तो वह इस साल नहीं बल्कि नेक्स्ट ईयर होने वाले हैं 2021 में। अब ये मार्च के महीने में होंगे, सिक्स ऑफ मार्च से लेकर फोर्टीन ऑफ मार्च तक हमारे एग्जामिनेशन जो है वो प्रैक्टिकल के कंडक्ट करवाए जाएंगे। Then उसके बाद जो हमारे एग्ज़ाम होंगे, जो कि फर्स्ट ईयर के फर्स्ट सेमेस्टर के एग्ज़ाम होंगे, वो कब से हैं? वो फिफ्टींथ ऑफ मार्च 2021 से थर्टींथ ऑफ मार्च तक कंप्लीट होंगे। तो इसी बीच आपके एग्ज़ाम होंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कोई भी कंफ्यूजन नहीं है। हमारी क्लासेस की डेट दी गई है, हमारे प्रैक्टिकल्स की डेट दी गई है एंड हमारे एग्ज़ाम की भी डेट दे दी गई है। Then उसके बाद सेमेस्टर ब्रेक, कि हमारे जो एग्ज़ाम कंडक्ट होने के बाद जो हमारे ब्रेक मिलेगा, हमें कुछ दिन का टाइम पीरियड मिलेगा जिसे हम हॉलीडेज़ कहते हैं। तो वो कब से मिलेंगे? वो है ट्वेंटी एट्थ ऑफ मार्च से लेकर थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च तक, सिर्फ तीन दिन का हमें ब्रेक मिलने वाला है। तो I hope कि आपको फर्स्ट ईयर फर्स्ट सेमेस्टर का बहुत अच्छे से समझ आया हो। तो अब हम बात कर लेते हैं सेकंड सेमेस्टर के बारे में, क्योंकि आप जानते हैं हमारा सीबीसीएस सिस्टम आया है तो फर्स्ट ईयर में हमारे टू सेमेस्टर होने वाले हैं। तो फर्स्ट ईयर में टू सेमेस्टर, it means हमने फर्स्ट सेमेस्टर का तो डिस्कस कर लिया है, हम सेकंड सेमेस्टर का भी डिस्कस कर लेते हैं। तो उसमें भी हमें सबसे पहले क्लासेस की डेट बताई गई है कि हमारा जो सेकंड सेमेस्टर है उसकी क्लासेस कब से स्टार्ट होंगी। तो मैं, मैं आपको बता देती हूँ, आप खुद भी स्क्रीन पर पढ़ सकते हैं। तो सबसे पहले हम क्लासेस के बारे में जान लेते हैं। तो क्लासेस हमारी फर्स्ट ऑफ अप्रैल 2021 से स्टार्ट होंगी। Then उसके बाद जो हमारे प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन है उसकी डेट यहाँ दी गई है कि ट्वेंटी फर्स्ट ऑफ जुलाई। तो ट्वेंटी 1 जुलाई से हमारे जो प्रैक्टिकल हैं वो कंडक्ट करवाए जाएंगे। कब तक? ट्वेंटी एट जून, 28 जुलाई तक हमारे जो प्रैक्टिकल हैं वो कंडक्ट करवाए जाएंगे। देन उसके बाद जो हमारे एग्जामिनेशन है, फाइनल एग्जामिनेशन किसके, फर्स्ट ईयर के, तो उसकी भी डेट हमें दी गई है ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जुलाई। देन इसकी जो लास्ट डेट है कि कब तक हमारे एग्जाम कंप्लीट होंगे, तो नाइन्थ ऑफ अगस्त तक होंगे। तो 29 ऑफ जुलाई से लेकर नाइन्थ ऑफ अगस्त तक हमारे एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाए जाएंगे। देन हमें थोड़ा सा ब्रेक मिलेगा, जैसे कि हमें फर्स्ट सेमेस्टर में भी ब्रेक मिला था, तो वो भी हम देख लेते हैं कितने दिन का है। तो टेंथ ऑफ अगस्त से लेकर फिफ्टीन ऑफ अगस्त तक हमें ब्रेक दिया गया है 5 दिन का। देन उसके बाद हमें commencement of next academic session for this batch, जो फर्स्ट ईयर का बैच होगा इसका सेकेंड ईयर में जाने के लिए भी डेट दी गई है कि 16 ऑफ अगस्त को सेकेंड ईयर में चले जाएंगे। इट मीन्स कि इनका जो फर्स्ट ईयर है कंप्लीट हो जाएगा, फिर इन्हें अपने रिजल्ट का वेट करना पड़ेगा। तो रिजल्ट में आपके जैसे भी मार्क्स आते हैं उसके अकॉर्डिंग आप नेक्स्ट ईयर में चले जाएंगे। तो आई होप कि आपको बहुत अच्छे से ये एकेडमिक कैलेंडर समझ आ गया होगा। और मैं आपको बता दूं कि अभी तक DU के एडमिशन स्टार्ट नहीं हुए हैं, जल्द ही DU के एडमिशन स्टार्ट हो जाएंगे, तो आप थोड़ा सा वेट कीजिए एंड बस थोड़ा सा वेट ही कीजिए <laughs> और कुछ तो हम कर ही नहीं सकते। सो आई होप कि आज की वीडियो आपके लिए बहुत यूज़फुल रही हो। तो अगर थोड़ी सी भी यूज़फुल रही हो तो लाइक ज़रूर करें और इसी तरह से लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। So thank you for watching Education Tech Flow.